हरे Krishna. तो आज मैं कृतज्ञ हूँ कि आप सबके बीच में Bhagavad Gita के संदेश पे कुछ चर्चा करने का मौका है। पंच पांडव प्रभु मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं और कई सालों से मैंने जानता हूँ, और उनका जो उत्साह है गीता भागवतम इस संदेश का प्रचार करने का, वह बहुत ही कंटेजियस है, बहुत ही उत्तेजन करता करता है बहुत से भक्तों को। तो आप सब बहुत भाग्यशाली है कि उनसे आप Bhagavad Gita का ज्ञान सीख रहे हैं। तो आज मैं Bhagavad Gita के आधार पर Bhagavad Gita का एक महत्वपूर्ण शिक्षा जो है, जो हमारे लिए भी बहुत बहुत जरूरी है, उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और वो है कि मन। अभी आजकल के समाज में, आजकल के जीवन में दो चीजें हो रही है कि भौतिक स्तर पे बहुत प्रगति हो रही है। हम टेक्नोलॉजी से कई ऐसी चीजें कर सकते हैं जो कुछ साल पहले करना नामुमकिन था। तो अभी टेक्नोलॉजी की बहुत प्रगति हो रही है, पर the more we are having technological progress, the more we are having psychological distress. कि जितनी टेक्नोलॉजी की प्रगति हो रही है उतनी ही मन की मन के मन का क्लेश बढ़ रहा है। तो अभी क्या क्यों होता है ऐसे? क्योंकि मन को बहुत सी चीजें उत्तेजित कर रही है। पहले से ही हमारा मन विचलित रहता है, और जितने ज्यादा हमको डिस्ट्रैक्शंस मिलते हैं, जितने ज्यादा हमको चीजें मिलती है जो इधर उधर हमारे मन को भटकाती है, उतना और मन विचलित हो जाता है। तो मन को हम कैसे संयम कर सकते हैं, कैसे मित्र बना सकते हैं, कैसे उसके साथ जी सकते हैं इस तरह से कि वह मन हमारा सा, साथ दे, न कि हमारे विरोध में जाए। तो ये हम Bhagavad Gita के आधार पर ये छठे अध्याय के पैंतीसवें श्लोक पर चर्चा करेंगे। तो इसके पहले अर्जुन पूछ रहे हैं Krishna से कि हे Krishna, मन को नियंत्रण करना लगभग नामुमकिन है। तो भगवान कहते हैं, असंशयम महाबाहो मनो दुर्निग्रहम चलम अभ्यासेन तु कौन्तेय वैराग्येन च गृह्यते। तो भगवान भी कहते हैं हाँ, मन को नियंत्रण करना आसान नहीं है, असंशयम, सही में ही ये मुश्किल है। मनो दुर्निग्रहम चलम, उसको बहुत मुश्किल है नियंत्रण करना। पर फिर भगवान आश्वासन देते हैं कि अभ्यासेन तु कौन्तेय, वो अगर आप अभ्यास करते हैं, आप प्रयास करते हैं, और वैराग्येन च गृह्यते, आप वैराग्य रखते हैं तो आप मन को संयम में ला सकते हैं। तो अभी अभ्यास और वैराग्य, इनका मतलब क्या है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो एक पावर पॉइंट है जो मैं, ये पावर पॉइंट जो है मैं वो उसको एक व्हाइट बोर्ड के समान इस्तेमाल करूंगा, मतलब मैं पावर पॉइंट पे कुछ टाइपिंग भी करूंगा बीच में। तो how to manage the mind, तो भगवान कहते हैं दो चीजें, अभ्यास और वैराग्य, और इनको हम इंग्लिश में ट्रांस ट्रांसलेट कर सकते हैं फीडिंग एंड फेंसिंग। फीडिंग मतलब हम मन को क्या खिला रहे हैं, और फेंसिंग मतलब जैसे हमारा घर होता है तो घर के बा, बाजू में चारों ओर हम कोई दीवार लगाते हैं तो दीवार संरक्षण करता है। तो ऐसे जो दीवार होती है <clears throat> उसको फेंस कहते हैं। तो फेंसिंग तो मतलब फीडिंग एंड फेंसिंग। अभ्यास मतलब आप मन में क्या ले रहे हो, मन किस पे लगा रहे हो, और वैराग्य मतलब आप किन चीजों से मन को दूर मन मन को दूर रख रहे हो। ये दो चीजों से हम मन को नियंत्रण में ला सकते हैं। और यह समझने के लिए हम एक उदाहरण लेंगे पूरे इस प्रवचन में, और वह है कि पेरेंटिंग का, कि जैसे माता पिता होते हैं वह अपने बच्चे का कैसे देखभाल करते हैं, बच्चे बच्चे को कैसे बड़ा करते हैं। तो उसमें भी दो चीजें होती है। छोटा सा बालक है तो माता पिता की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है कि वो उस बालक को अच्छी तरह से पोषण करे। तो फीडिंग मतलब हम हिंदी में कह सकते हैं पोषण, और फेंसिंग मतलब संरक्षण। तो ये बालक है उसका अच्छे से पोषण करना है, उसको समय पे खाना खिलाना है, कभी वह नहीं खाना चाहेगा तो भी उसको खिलाना है। और दूसरा है संरक्षण। संरक्षण मतलब कि भले ही वो बालक कभी कभी घर से निकल जाए, रास्ते पे चले जाएगा, कोई अनजान व्यक्ति से बात करने लगेगा, कभी किसी किसी चाकू के साथ खेलने लगेगा, कोई इलेक्ट्रिसिटी को आग को, लग, को आग हाथ लगाने लगेगा, तो उसको संरक्षण करना होता है। तो हमारा मन भी जो है एक छोटे बच्चे के समान है। चंचलम ही मन Krishna, पिछले श्लोक में, इसके चौंतीसवें श्लोक में भगवान ने कहा है कि चंचल मन जो है बड़ा ही चंचल है। तो चं, जैसे बच्चे चंचल होते हैं वैसे भी मन भी चंचल ही है। तो जिस तरह से हम हमारा कोई बच्चा होगा तो उसकी देखभाल करते हैं, उसको उसका पोषण करते हैं, उसका संरक्षण करते हैं, उस तरह से हमें हमारे मन का पोषण करना है, वो अभ्यास है, और हमें मन का संरक्षण करना है, और वह है वैराग्य। तो अभी आ, मैं लगभग तीस पैंतीस मिनट तक बोलूंगा, उसके बाद में हम प्रश्नोत्तर भी करेंगे। तो आपको कुछ प्रश्न हो गए तो आप तैयार रख सकते हैं। तो हम जब उसको अन्न खिलाते हैं मन को, तो क्या होता है कि ये एक प्रकार का विशेष है कि जिस प्रकार का हम अन्न खिलाते हैं उस प्रकार की उस मन में शक्ति आती है। और यह एक तरह से जो शरीर का अन्न है और मन का अन्न है उसमें फर्क है।
क्या फर्क है शरीर के अन्न में और मन के अन्न में? कि अभी शरीर का जो अन्न होता है बीच बीच में लेते हैं हम, चार पांच घंटों के बाद लेते हैं, और वो एक अंग से लेते हैं, हम मुंह से लेते हैं। पर जो मन का अन्न है वो हर पल हम ले रहे हैं। अभी हम जो भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं, स्पर्श कर रहे हैं, सूंघ रहे हैं, उन सब से क्या हो रहा है, जो जो हमारे संवेदना है वह हमारे मन में, हमारे अंदर जा रही है और मन में जा रही है। तो जो है मन का जो अन्न है हर बार आ रहा है। ऑफ कोर्स ये कुछ चीज़ों पे हम ज़्यादा जोर देते हैं, ज़्यादा ध्यान देते हैं, ज़्यादा उसके बारे में चिंतन करते हैं, तो वो उतना उतनी मात्रा में वो ज़्यादा हमारे मन में जाता है। पर सब चीज़ें जो है हमारे मन में हमेशा जा रही है। तो जो मन का जो पोषण है वो हमें बहुत चौकन्ना रह के करना है। क्योंकि क्या है कि कभी छोटा बालक है, माता पिता बड़े ध्यान से देखेंगे कि वो बालक उसके मुंह में क्या जा रहा है, क्या खा रहा है। बच्चे को, छोटे बच्चे जो होते हैं बड़े नादान होते हैं, और नादान भी होते हैं और अनजान भी होते हैं। उनको पता नहीं है, नादानी में अनजानी में कुछ भी खा लेंगे, वो कुछ भी मुंह में डाल देंगे, तो चौकन्ना रहना पड़ता है। तो हमारा मन भी वैसा है। और क्या है, एक तरह से ऐसे कल्पना कीजिए, मन ऐसा है कि जिसका मुंह खुला ही है और हमेशा कुछ ना कुछ जा रहा है उसके अंदर। तो अभी कैसे है, और दूसरा फर्क इसमें मन और मन के अन्न और शरीर के अन्न में है कि शरीर के अन्न को अगर हम अच्छा अन्न खिलाते हैं तो क्या होता है, हमारी हमारी जो सेहत अच्छी होती है और हम स्वास्थ्य अच्छा होता है और हमें शक्ति मिलती है। पर इसके विपरीत जब हम बुरा अन्न खाते हैं, मतलब कोई जंक फूड खाते हैं, तो फिर जंक फूड से क्या होता है कि स्वास्थ्य खराब हो जाता है और फिर जो हमारी शक्ति है वो भी कम हो जाती है। पर इसके विपरीत मन में क्या, मन का क्या है, अगर मन को हम बुरा अन्न खिलाते हैं तो मन निष्क्रिय कभी कभी हो जाता है, पर कभी कभी मन उससे सक्रिय हो जाता है, पर वो वो बुरी दिशाओं में, वह कैसे है, वह नकारात्मक दिशाओं में, विनाशकारी दिशाओं में वो मन मन बड़ा सक्रिय हो जाता है। तो कैसे है, अभी छोटे बच्चे हैं, खाना खाएंगे तो शक्ति आएगी, जोश आएगी, हाथ पैर हिलाएंगे, दौड़ेंगे, चीखेंगे, को रोएंगे, ये चाहिए वो चाहिए, कार्य करेंगे वो। तो अगर किसी माता पिता को पता चलता है कि ये अन्न खाने के बाद मेरा बच्चा जो है वो बड़ा शांत और अच्छा रहता है, और ये अन्न खाने के बाद वो बहुत रोता है, बहुत चिल्लाता है, बहुत जिद्द करने लगता है, बहुत नटखट करता है, तो फिर माता पिता बोले अच्छा ऐसा है क्या, मैं पता ही नहीं था, तो फिर मैं ये इसको ये अन्न नहीं खिलाऊंगा। तो साधारणतया इतना आसानी से हम क्या अन्न खा के वो बच्चे पे क्या प्रभाव हो रहा है ये समझना मुश्किल होता है, पर वो उतना प्रभाव होगा भी नहीं शायद शरीर शारीरिक स्तर पे बच्चे पर, पर मन पे होता है। जो किस प्रकार की चीजें हम हमारे मन में ले रही है, उसके अनुसार मन में उस प्रकार की हम में हम हमारे मन में और हम में उस प्रकार की शक्ति आती है। तो उस प्रकार की शक्ति आती है मतलब क्या है, वो कार्य करने के लिए हम और प्रवृत्त होते हैं। तो उसी तरह से अगर एक उदाहरण है कि अगर कोई कोई ऐसे पार्टी में जाता है जहाँ पे सब लोग शराब पी रहे हैं और वो व्यक्ति खुद शराब पी नहीं रहा है, पर वो देख रहा है और सब लोग कह रहे हैं चीयर्स, और सब लोग ऐसे लग रहा है कि वो मजा कर रहे हैं और उसको उनको उन, उनको आनंद आ रहा है। तो फिर क्या हो रहा है, वो जब देखते हैं उस पर मनन करते हैं तो वो एक अन्न मन में जा रहा है और उससे क्या होगा, उससे ऐसी शक्ति जागृत हो जाएगी, मुझे भी पीना है, क्यों ना पीऊं मैं, और फिर वो शक्ति उसको उसी दिशा में प्रवृत्त करेगी। पर इसके विपरीत अगर हम किसी सत्संग में जाते हैं या कि कहीं ऐसी जगह जाते हैं, कोई लोग अच्छा अच्छी चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, कुछ Bhagavad-Gītā ज्ञान कर रहे हैं, कुछ ऐसा सदु अच्छी चीज़ें जो है उसके बारे में ज्ञान आ रहा है, उसके बारे में चर्चा हो रही है, और वो देखेंगे और भले ही हम उसमें सहभागी नहीं हो रहे पर देख रहे हैं, अच्छा इतने सारे लोग उत्साह से सीख रहे हैं और वो उनको अच्छा लग रहा है ये, तो वो देखेंगे तो क्या होगा, एक बार देखेंगे, दो बार देखेंगे, तो उसके बाद में उसी हमने उससे अन्न लिया है वो देख के भी, और क्या होगा उसके बाद में, ठीक है ये क्या है Bhagavad-Gītā सीखने, मुझे भी जानना है, मैं चले जाऊंगा वहां पे। तो उस प्रकार की हमें जो एनर्जी, जो शक्ति, सकारात्मक शक्ति आ जाएगी। तो इसलिए क्या है कि हमें ये समझना है कि मन से मैं हमेशा अन्न ले ही रहा हूँ, तो मन, मन के लिए हमेशा कोई ना कोई अन्न ले रहा हूँ। तो सवाल यह है कि किस प्रकार का अन्न ले रहा हूँ मैं। तो अगर वो समझ जाएंगे हम तो फिर क्या होगा, हम तुलनात्मक रूप से आसानी से मन को किस प्रकार की शक्ति देनी है वह समझ सकते हैं। अभी जब बच्चा बहुत नटखट हो गया है, बहुत शक्तिशाली हो गया है, उसको नियंत्रण करना मुश्किल है, खास करके अगर वो नट, उसको उसमें नकारात्मक शक्ति आ गई है। तो क्या है, कभी कभी हम मन को बस बोलेंगे मैं इसके बारे में सोचूंगा, ऐसा नहीं करूंगा, वैसा नहीं करूंगा, पर वो एक तरह से काफी लेट हो गया उसके। हम क्या चीजें मन में ले रहे हैं उस पर नियंत्रण करेंगे तो मन में किस प्रकार की शक्ति आएगी उस पर अपने आप नियंत्रण आ जाएगा। तो भी अलग अलग प्रकार के अन्न होते हैं, जैसे हम मन में ले रहे हैं तो जैसे कहते हैं कि बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो, बुरा मत बोलो। ये क्या है, इस तरह से हम मन को नकारात्मक, न तो नकारात्मक अन्न दे रहे हैं, न फिर नकारात्मक उसके नका, नहीं नकारात्मक उसके कार्य उसमें का, उसकी शक्ति को हम मार्ग दे रहे हैं। तो ये एक तरह से जो मन को हम सकारात्मक अन्न देना है तो उसमें सबसे सकारात्मक अन्न क्या है, अन्न क्या है, वह है भगवान का स्मरण।
जैसे हम अन्न खाते हैं तो उसमें कुछ होते हैं जो सुपर फूड होते हैं। सुपर फूड मतलब क्या है कि वो ऐसा अन्न है जिससे अनेक अनेक स्वास्थ्य के लिए उसके लिए फायदे हैं। कुछ अन्न होता है जैसे आंखों के लिए अच्छा होता है, कुछ हमारे हड्डियों के लिए अच्छा होता है, कुछ हमारे पचन के लिए अच्छा होता है। पर मान लीजिए कोई ऐसा अन्न है जो हमारे हर एक चीज के लिए, संपूर्ण शरीर के लिए बहुत अच्छा है, तो फिर हम जरूर लेंगे वो अन्न। तो उसके अलग अलग अनेक अगर फायदे हैं उसके, तो हम क्यों ना ले उस ऐसे अन्न को। तो उसी तरह से भगवान का स्मरण जो है उसके अनेक फायदे हैं। तो तो इसीलिए अभ्यास जो है एक तरह से हमारे दिन भर में हम अलग अलग कार्य करते हैं, तो कुछ नकारात्मक लोग होते हैं उनकी बात ज़्यादा सुनना नहीं है, न्यूज़ में इतने नकारात्मक चीज़ आती है ज़्यादा देखना नहीं है, थोड़ी बहुत जानकारी ठीक है पर ज़्यादा उसका विचार करना कुछ फ़ायदा नहीं है, वो ठीक है। पर सबसे महत्वपूर्ण क्या है कि हम ये सुपर फूड खुद को दे दे, क्योंकि मन में हमेशा कुछ ना कुछ जा रहा है तो उसको नियंत्रण करना बड़ा मुश्किल है। तो हम क्या कर सकते हैं, अगर कोई सुपर फूड मिल जाएगा तो उससे इतनी अच्छी ज़्यादा सकारात्मक शक्ति आ जाएगी कि कोई नकारात्मक शक्ति आ भी गई हो दूसरी चीज़ों से, उसका उसका उतना प्रभाव नहीं होगा। तो इसीलिए भगवान की कथा का श्रवण करना, भगवान के नाम का जप करना, भगवान का कीर्तन करना, भगवान की पूजा करना, भगवान के भक्तों के संग में आके भगवान के बारे में बातचीत करना, ये क्या है, इन सब के द्वारा भगवान का स्मरण हम में होता है। और भगवान का स्मरण ये, उससे हमें बहुत सकारात्मक शक्ति मिलती है। किस तरह से है ये, ये एक बड़ा विस्तारित विषय है तो पूरे विषय पे चर्चा नहीं करूंगा, पर यहाँ पे तीन चीजें बोलूंगा मैं कि जब हम भगवान का स्मरण करते हैं तो हमें क्या होता है, तीन चीजें मिलती है, क्लैरिटी, प्यूरिटी और एनर्जी। कि भगवान के स्मरण से क्या होता है, स्पष्टता आ जाती है। जब हम हमारे जीवन में बहुत से काम होते हैं, बहुत से विचार चल रहे होते हैं, बहुत सी इच्छाएं होती है, बहुत से दुख होते हैं, बहुत सी चिंताएं होती है, तो ये सब क्या करते हैं, बहुत सारी चीजें आती है। तो ऐसे जैसे हमारे सामने धुआं आ गया है या मिस्ट आ गई, धोखा आ गया है, तो फिर क्या होता है, कुछ स्पष्ट दिखता नहीं है। तो जब हम भगवान का स्मरण करते हैं, तेषामेवानुकम्पार्थम अहमज्ञानजं तमः नाशयाम्यात्मभावस्थो ज्ञानदीपेन भास्वतः। भगवान कहते हैं कि अगर आप मेरा स्मरण करते हो तो मैं ज्ञान रूपी सूरज के रूप में आपके हृदय में जागृत होता हूँ, हृदय में प्रकट होता हूँ, और फिर सारा जो अंधकार है वहां से मैं मिटा देता हूँ। तो तो यहाँ पे क्या है, अभी स्पष्टता हमारे क्यों जरूरी है? क्योंकि क्या अच्छा है क्या बुरा है अगर यह समझेंगे नहीं हम तो हम बुरा कार्य कर देंगे। तो कभी कभी क्या होता है, जब हमारे मन में नकारात्मक शक्ति हो जाती है तो नकारात्मक कार्य करने के लिए हम बहुत प्रवृत्त हो जाते हैं और तभी ऐसे लगता भी नहीं है कि नकारात्मक कार्य है। तो क्या सही है क्या गलत है, क्या अच्छा है क्या बुरा है, यह समझने के लिए हमें स्पष्टता चाहिए। और वो स्पष्टता जो है भगवान के स्मरण से आती है। अगर हम श्रवण कीर्तन करेंगे तो हम देखें कि हमारा मन जरूर स्पष्ट हो जाएगा। और फिर दूसरे है स्पष्टता ही नहीं, शुद्धता है। अभी शुद्धता और स्पष्टता में फर्क फर्क क्या है? स्पष्टता में हमें दिखता है कि मुझे क्या करना है, पर फिर भी हमें पता है कि ये करना चाहिए, फिर भी हमें कर नहीं पाते हैं कभी कभी। ऐसे महाभारत में बताया गया है कि जानामि धर्मम न च मे प्रवृत्तिम जानामि अधर्मम न च मे निवृत्तिम, कि मैं जानता हूँ मेरे लिए क्या अच्छा है पर मैं वो कर नहीं पा रहा हूँ। मैं जानता हूँ कि मेरे लिए क्या बुरा है पर मैं छोड़ नहीं पा रहा हूँ। तो एक बार एक व्यक्ति डॉक्टर के पास गया और डॉक्टर उसे देखा कि अरे आपको तो आपका जो फेफड़ा है, लंग्स है, आपको बहुत बीमारी हो गई है, क्या आप सिगरेट पीते हो? हाँ। तो क्या आप सिगरेट से एडिक्टेड हो? नहीं नहीं, मैं एडिक्टेड नहीं हूँ, बस मैं सिगरेट के बिना जी नहीं सकता हूँ। <laughs> तो अभी सिगरेट के बिना न जी पाना मतलब वही एडिक्टेड हो जाना है। पर क्या है, वो अहंकार के कारण या लज्जा के कारण व्यक्ति मानना नहीं चाहता कि मैं एडिक्ट हूँ, पर वही तो भाव है। तो कभी क्या होता है, हमको पता होता है अच्छा नहीं है ये, फिर भी हम वो कार्य कर देते हैं। तो इसके लिए हमें शुद्धता चाहिए, शुद्धता चाहिए। और आजकल का समाज जो है बहुत अशुद्ध है। तो अभी आपको आपसे कुछ लोग जानते होंगे कि जो ब्रिटेन जो है, यू, जो इंग्लैंड जो है ब्रिटेन, वो पहले यूरोप का एक भाग था। वो पहले एक वो एक स्वतंत्र देश था, फिर बाद में यूरोप का भाग बन गया और बाद में भी यूरोप से वापस बाहर आ गया। तो जब वो यूरोप में चला गया, यूरो यूरोप यूरोप में एक फाइनेंशियली आर्थिक स्तर पे उसका एक भाग बन गया था वो, तो तभी क्या हो गया था, यूरोप का एक सिस्टम था कि वो राष्ट्र का जो इनकम है, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट जो है, कितना पैसा है राष्ट्र में, वह गिनने वाले थे वो। तो उन्होंने क्या किया, तो यूके यूके में जो था, ब्रिटेन में ऐसा रूल था कि जो लोग ड्रग्स लेते हैं तो ड्रग्स वर इलीगल, और यूरोपियन यूनियन में काफी देशों में ड्रग्स लीगल थे।
तो क्या हो गया, अभी ड्रग्स जैसे ही यू के में लीगल हो गए तो फिर क्या है, जो लोग सारे लोग ड्रग्स बेच रहे हैं, जो लोग लोग ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, उन सबका जो उनका सब जो सारा जो पैसा जो उस सारा इकोनॉमी में सर्कुलेट हो रहा है वो सब काउंट करने लगे। तो बिना कुछ किए जो यू के का जो ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट था वो लगभग तीन प्रतिशत बढ़ गया। क्यों? क्योंकि ड्रग्स को उन्होंने काउंट करने लगे। पर अभी ड्रग्स जो है वो बहुत ही विनाशकारक है, वो अच्छे अच्छे लोगों को पूरा उध्वस्त, जीवन को उध्वस्त कर देते हैं। तो अभी ओके, राष्ट्र में पैसा बढ़ रहा है, पर वो पैसा इस तरह से बढ़ रहा है कि जो पैसा कमाने वाले लोग हैं, उनके पैसा कमाने वाले लोगों की पैसा कमाने की क्षमता है, जिम्मेदारी लगाने की क्षमता है, उस सबको उध्वस्त कर रहे हैं। तो ये क्या है, यह समाज में अशुद्धता फैलाई जा रही है। और समाज में अशुद्धता को फैलाना, इसको क्या कह रहे हैं, इसको वो कह रहे हैं कि ये प्रगति है, यह इकोनॉमिक डेवलपमेंट है। तो आजकल के समाज में अशुद्धता बहुत है और हमें शुद्धता रखना बहुत जरूरी है। अशुद्धता रहेगी तो क्या होगा, वही हमारे जो नकारात्मक इच्छाएं है, नकारात्मक शक्ति बहुत बढ़ जाएगी। तो अभी भगवान से संपर्क रखते हैं, भगवान का स्मरण रखते हैं तो शुद्धता आ जाती है। कैसे आती है शुद्धता? क्योंकि भगवान परम शुद्ध है। भगवान इतने शुद्ध है कि उनके सामने कुछ भी अशुद्धता नहीं रहती है। हम एक क्रोध आ रहा हो, लोभ आ रहा हो, आ, काम वासना आ रही हो, अगर हम भगवान का स्मरण करते हैं तो हम देखें कि वो सारी अच्छी ऐसी जो इच्छा है, वासना है, वो कम हो जाएगी। तो भगवान के स्मरण से शुद्धता आती है और भगवान के स्मरण से शक्ति भी आती है। भाई कैसी शक्ति आती है कि हम साधारणतः कोई भी अन्न खाएंगे तो हमको शक्ति आएगी, पर भगवान के स्मरण से एक विशेष प्रकार की शक्ति आती है। वो क्या विशेष प्रकार की शक्ति है वो, कि जब हम भगवान का स्मरण करते हैं तो हम समझते हैं कि मैं अकेला नहीं हूँ, भगवान मेरे साथ है। भगवान मेरे साथ है मतलब क्या है कि मेरे सामने बड़ी बड़ी समस्याएं भी क्यों ना हो, अगर भगवान मेरे साथ है तो भगवान मुझे इन समस्याओं का सामना करने की शक्ति देंगे। इन सामना इन समस्याओं से आगे कैसे बढ़ सके वह भगवान मुझे बताएंगे। इसीलिए उससे जो शक्ति आती है भगवान के स्मरण से। अभी भगवान का स्मरण मतलब ये केवल एक धार्मिक कार्य नहीं है, कोई कुछ रीति रिवाज नहीं है कि थोड़ा नाम ले लो भगवान का। भगवान का स्मरण मतलब हमें समझना कि भगवान हमारे मार्गदर्शक है, भगवान हमारे हित चिंतक है। सुहृदम सर्वभूतानाम, Bhagavad-Gītā के पांचवें अध्याय के उनतीसवें श्लोक में भगवान कहते हैं कि वे हर एक जीव के हित चिंतक है। तो ऐसे भगवान का जब हम स्मरण करते हैं तो व्यक्ति में इतनी शक्ति आ जाती है कि दुनिया के बड़े बड़े समस्याओं का भी व्यक्ति सामना कर सकता है। हम प्रभुपाद जी का उदाहरण दे सकते हैं। प्रभुपाद जी सत्तर साल के थे, उनहत्तर साल के, और तभी अकेले अमेरिका चले गए।
और उनके पास न तो कुछ पैसा था, न तो कोई अच्छा कॉन्टैक्ट्स थे, न कोई संस्था थी। तो साधारणतया अगर उस उम्र का व्यक्ति होगा तो वो अपने घर से भी बाहर निकलेगा तो दो तीन बार देखेगा, जा सकता हूँ मैं, कैसे जा सकता हूँ, संभाल के जाना चाहिए। पर वो अकेले इतने दूर चले गए, ऐसी जगह पे जहाँ कभी भी नहीं गए थे। क्यों? क्योंकि उनको श्रद्धा थी कि भगवान चाहते हैं कि उनका संदेश का प्रचार हो और मुझे जिम्मेदारी मिली है। तो इतनी शक्ति आ गई प्रभुपाद जी में, इतनी शक्ति थी कि उनके वो जब कीर्तन करते थे, कथा करते थे, उनके नौजवान शिष्य जो होते थे थक जाते थे और प्रभुपाद जी कार्य करते रहते थे। प्रभुपाद जी कभी कभी दिन भर इतने कार्यक्रम किया करते थे, जब वो खास करके भारत में थे, अलग अलग लोगों के घर घर में जाके मिलते थे उनसे, उनके घर में कुछ थोड़ा प्रवचन देते थे, थोड़ा सा कुछ प्रसाद ग्रहण करते थे, उनसे कुछ सदुपदेश देते थे और चलते थे। तो कभी कभी एक दिन में पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस लोगों के घर में प्रभुपाद जाया करते थे। और उनके शिष्य जो थे, प्रभुपाद जी लगभग सत्तर पचहत्तर साल के थे, उनके शिष्य बीस, पच्चीस, तीस साल के थे, पर वह थक जाते थे। और कुछ समय के बाद क्या हुआ, जो भक्त थे उनके शिष्य, उन्होंने ऐसे बैचेस बनाए कि एक भक्त प्रभुपाद जी के साथ जाएगा सुबह से लंच तक, एक दो वो चार पाँच छह भक्त जाएंगे, फिर लंच से शाम तक जो प्रोग्राम कर रहे हैं उसके लिए दूसरे भक्त जाएंगे, और शाम से रात तक प्रभुपाद जी जो प्रोग्राम करने उसके तीसरे भक्त जाएंगे। तो प्रभुपाद जी की इतनी शक्ति थी। तो हम कहेंगे प्रभुपाद जी बड़े शुद्ध भक्त है इसलिए उनकी शक्ति है, सही है वो, पर उसके साथ साथ क्या है कि जितना हम भगवान का स्मरण करेंगे उतना हमें शक्ति आ जाएगी, क्योंकि वो श्रद्धा होगी कि भगवान मेरे साथ है, कितनी भी समस्याएं क्यों ना आए, भगवान मेरे साथ है। तो फिर क्या होता है, वो जब हम समझते हैं तो हमें एक जो एक आत्मविश्वास है और Krishna विश्वास है। तो जब Krishna विश्वास होता है तो उससे आत्मविश्वास अपने आप बढ़ जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो आत्मा है वह भगवान Krishna का ही अंश है। Krishna हमेशा आत्मा के साथ है और आत्मा Krishna के साथ है। तो इस तरह से जितना हम भगवान का स्मरण करेंगे, हम देखेंगे कि हमारा मन जो है वह अच्छी अच्छी शक्ति से सक्रिय हो जाएगा। और न केवल हम भक्ति अच्छी तरह से कर पाएंगे, पर हमारी सारी जिम्मेदारियां जो भी है वो भी अच्छी तरह से कर पाएंगे। और जो नकारात्मक कार्य है, नकारात्मक भाव भावनाएं हैं, नकारात्मक वासनाएं हैं, उन सब से हम दूर रहने की शक्ति मिल जाएगी। तो यह है फीडिंग। तो इसमें क्या है, अभ्यास। अभ्यास का एक और भाषांतर होता है प्रैक्टिस करना। तो क्या है कि जैसे मैं पहले बताया कि मन जो है एक छोटे से बालक के समान है।
तो कई बार बच्चे जो होते हैं वो खाना नहीं खाना चाहते, और खाना चाहेगा तो चाहेगा कि मुझे चॉकलेट खाना है या मुझे कुकी खाना है, वो अच्छा राइस दाल सब्जी चपाती जो है वो खाना नहीं चाहेंगे वो शायद। तो क्या होता है, जो माता पिता ध्यान पूर्वक बच्चे को खिलाते हैं कि वो जानते हैं ये इसके लिए अच्छा है। तो उसी तरह से हमें क्या करना है, हमारा मन कहेगा कि जब हम जप कर रहे हैं, सत्संग कर रहे हैं, अरे मुझे ये काम करना है, वो करना है, वो करना है, ठीक है वो सब कर सकते हैं, पर अभी ध्यान दो भगवान पे, अभी भगवान पे ध्यान दो। तो हमें ध्यान पूर्वक अभ्यास, मतलब भले ही मन लगे नहीं, पर जैसे हम छोटे बच्चों को खिलाते हैं, छोटे बच्चों को खिलाते हैं, एक चम्मच लो, वो इधर देखेगा उधर देखेगा, चलो चलो थोड़ा सा खा लो, थोड़ा सा खा लो। वैसे हमारे मन को हमें जो अच्छे स्टिम्युलाई जो है, अच्छी संवेदनाएं हैं, भगवान का स्मरण और दूसरी अच्छी संवेदनाएं, वो सब हमें उसको खिलानी है। और इससे देखेंगे कि हमारा मन मित्र बन जाएगा धीरे धीरे, अच्छी शक्ति से वो सक्रिय हो जाएगा। और फिर दूसरा है, दूसरा क्या चीज़ है कि फेंसिंग, ये वैराग्य है। मतलब क्या कि जैसे मैं जब बताया था छोटा बच्चा है कि उसको उसको हमें संरक्षित रखना है, बच्चे का पोषण करना है, बच्चे का संरक्षण करना है। अभी संरक्षण कैसे करते हैं, तो कुछ कुछ ऐसे लोग हैं, कोई कोई किडनैप करने को आते हैं बच्चे को, और तो ऐसे तो बड़े खतरे हैं, पर उस और उससे तो हम जरूर चौकन्ने रहेंगे। पर छोटे छोटे खतरे क्या हो सकते हैं कि जो बच्चे होते हैं, माता पिता बड़े चौकन्ने रहते हैं कि मेरा बच्चा किस प्रकार के बच्चों के साथ मिल रहा है, किस प्रकार के बच्चों के साथ उसका आ, वो खेलता है, मिलता है, बातचीत करता है। तो क्या होगा अगर वो बाकी बच्चे बुरे हो गए, बुरी आदतें होंगे, वो बुरी गालियां देते हैं, अलग अलग चीज़ें करते हैं, तो क्या होगा, वो बच्चा भी वैसे ही करने लग जाएगा। तो इसलिए हम जैसे हम हमारे बच्चों से चौकन्ने रहते हैं कि उनको संरक्षित करते हैं, वैसे हमारे मन को भी कुछ कुछ चीज़ें जो है वो उसको उत्तेजित, नकारात्मक रूप से उत्तेजित कर देती है। तो उन चीज़ों से हमें संरक्षित रखना है, उन चीज़ों से दूर रहना है। तो हमें खुद को ऐसे फेंस बना लेना है कि ठीक है, हमें हमारे हमारा फ़ोन से काम है, फ़ोन में ये मुझे यूट्यूब देखना है, ये करना है, वो करना है, और कुछ मर्यादा रखो, कितने समय तक करना है, कितने समय तक ये करना है, उसके बिना उसके उसके परे ये नहीं करना है, वो फेंसिंग हो गया। तो फेंसिंग क्यों ज़रूरी है? क्योंकि क्या है, जो बच्चा जो है तो हमको दिखता है, अच्छा ये बच्चा यहाँ पे, अरे ये दरवाजे पे चला गया, रास्ते पे चला गया है, पर क्या है, मन अदृश्य है और वो कहाँ जा रहा है, कौन इसको प्रलोभित कर रहा है, किससे वो आकर्षित हो रहा है, कौन उस पर आक्रमण कर रहा है, यह दिखता नहीं है हमको। तो इसीलिए क्या है कि हमें मन का संरक्षण करना बहुत जरूरी है। तो हम सब देख सकते हैं कि हमारे जीवन में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हमेशा नकारात्मक बात करते हैं, अरे देखो इसने वैसे किया और उसने वैसे किया और ये ऐसे ही है और वो वैसे ही है। तो क्या है, ऐसे लोग जो होते हैं वो हमेशा कहते हैं कि मेरा जीवन इतना बुरा है, दुनिया इतनी बुरी है, लोग इतने बुरे हैं। और ऐसे लोगों से हम मिलते हैं तो हमें भी लगता है कि सब कुछ खराब है। तो इसको इंग्लिश में सेल्फ पिटी कहते हैं। सेल्फ पिटी मतलब क्या, कि खुद को ही बताना कि यार ये बहुत बुरा है, ये बहुत बुरा है, खुद खुद के बारे में to feel sorry for oneself कि मेरा जीवन कितना खराब है। हाँ, हमारे जीवन में काफ़ी समस्याएं हो सकती है, पर सबके जीवन में समस्या है। ऐसे ऐसे किसी जगत में कोई भी ऐसा नहीं है कि जो समस्या से पूरी तरह से मुक्त है। तो हमें क्या करना है, देखना है कि हम किस प्रकार की संवेदना, किस प्रकार की चीज़ों को हमारे मन में ले रहे हैं, और जो नकारात्मक है उनसे दूर रखे, उनसे दूर रहे। जो लोग नकारात्मक लोग होते हैं उनसे दूर रहे। जो अभी मूवीज़ वगैरह होते हैं उसमें अगर बहुत सारी आ, काम वासना है, बहुत बड़ा हिंसा है, बहुत प्रलोभन करने वाली चीज़ें हैं, तो हमें उनसे चौकन्ना रहना है, क्योंकि तो उससे हमारा मन विचलित हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, ऐसी चीज़ों को न केवल आने नहीं देना है, उनको आने देने का मौका ही नहीं रखना है, उनको फेंस करके रख देना है, उनको आने देने का मौका नहीं रखना है। तो इससे क्या होगा, हमारे मन को नकारात्मक शक्ति नहीं मिलेगी। और वैराग्य मतलब वैराग्य मतलब ऐसे नहीं किसी को सन्यासी बन जाना है, वैराग्य मतलब नहीं कि घर छोड़ के जंगल में जाना है। वैराग्य का यहाँ पे भगवान वैराग्य के वैराग्य क्या कह रहे हैं, ये शरीर के स्तर पे वैराग्य नहीं कह रहे, मन के स्तर पे वैराग्य कह रहे हैं। मन के स्तर पे वैराग्य मतलब क्या, कि जो नकारात्मक विचार अगर मन में आते हैं तो उन पे ज्यादा चिंतन मत करो। ठीक है, आ गया छोड़ दो, मुझे और चीजें विचार करने के लिए। दूसरे लोगों ने कुछ बुरा भला कह दिया, ठीक है, उसके बारे में हमेशा चिंता कर, चिंतन करने की जरूरत नहीं है। वो व्यक्ति ने कह दिया, अच्छा ठीक है, मैं अच्छा व्यक्ति ऐसे बुरे बोलते रहते तो मैं ज़्यादा समय नहीं, उनके साथ ज़्यादा समय मैं व्यतीत नहीं करूँगा, पर उनके बारे में विचार करना ज़रूरी नहीं है। कभी कभी क्या होता है कि कोई व्यक्ति हमारे बारे में कुछ बुरा बोलता है और वो इतना बुरा बोलता है कि हमको बहुत बुरा लगता है, गुस्सा आ जाता है, और फिर हम उस व्यक्ति से चले जाते हैं दूर। पर वो चले जाते हैं, पर वो जो मन में वो जो बोल रहा है वो मन में बार बार घूम रहा है। तो वो बाद में बोलता है कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ व्यक्ति, I don't have time for you, मैं आपको मैं आपसे नहीं मिलना चाहता, समय नहीं है मेरे पास, हम बोल देंगे। पर क्या है कि we are giving that person rent free housing in our own mind. जो व्यक्ति हमारे बारे में बुरा बोल रहा है, उसके वो जो उसने जो बुरा बोला है, अगर वो मन में हम बार बार उसको घुमाते रहते तो क्या कर रहे हैं, बिना किसी किराए को किराए के हम उस व्यक्ति को हमारे मन में घर दे रहे हैं। तो क्यों ऐसे व्यक्ति को घर देना है? तो जो व्यक्ति हमारे बारे में बुरी चीजें बोलते हैं, अगर उसके उन्होंने जो बुराई बोली उसमें कुछ सच्चाई है तो उसको समझ पे उस पर कुछ कार्य कर सकते हैं। पर कुछ लोग हमेशा बुरा बोलते रहते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि उनके आ, उनके मन में उन उनके मुंह से किसी के बारे में अच्छा बोलना ये ऐसे है कि ये समर, ये गर्मी के मौसम में जो राजस्थान के रेगिस्तान में बारिश आने के समान है। कभी उनके मन से किसी, उनके मुंह से कभी कभी किसी बारे में अच्छा आता ही नहीं है, और उनके बारे में हमेशा दूसरों की निंदा करते। तो उनकी निंदा कैसे होती है? उनके मुंह से निंदा इस तरह से निकलती है जैसे कि कोंकण में बारिश के मौसम में आकाश से पानी गिरता है। तो अभी ऐसे व्यक्ति जो है वो कभी सकारात्मक बोलने वाले नहीं है, तो उनके बारे में ज़्यादा विचार करना नहीं है। तो हमारे मन में जो नकारात्मक लोग हैं, नकारात्मक चीज़ें हैं, उनसे दूर रहे। तो it is far more difficult to control what comes out of the mind. It is much easier to control what goes into the mind. मन से जब कोई चीज़ बाहर आने लगती है ना, तो उसको नियंत्रण करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। ये इच्छा आ गई, ये वासना आ गई, ये हो गया, तो उसको भी नियंत्रण करना ज़रूरी है, पर वो मुश्किल है। पर जो अंदर जा रहा है उसको अगर हम नियंत्रण कर लेंगे तो हमारा काम बहुत अच्छा आसान हो जाएगा, आसान हो जाएगा। एक उदाहरण के साथ मैं ये कंक्लूड कंक्लूड करूंगा कि क्या है। दो कैसे मान लीजिए कोई घुड़सवार है और वो घोड़ा चला रहा है। अभी आप जानते हैं घोड़े के मुंह पे ऐसे एक कवरिंग लगा देते हैं ताकि घोड़ा सिर्फ आगे देख सके। और जब वो घोड़ा आगे देखता है और जैसे उसका जो घुड़सवार है बोलता है चलो आगे चलो आगे चलो, सीधा आगे जाता है वो। पर अगर मान लीजिए ये घोड़े के मुंह पे उसके सिर पे कुछ कवरिंग करने का चीज़ नहीं, कवर, कवर नहीं किया गया है, और फिर वो घोड़ा अपना सिर उधर उधर करता है और उसको ये रास्ता है सीधा, और यहाँ पे साइड में एक कुछ खड्डा है, खड्डे के परे एक कुछ झाड़ी है और झाड़ी में कुछ फल है, कुछ सब्जी है, और वो घोड़ा वो देखता है और मुझे वो खाना है बोलता है। और जैसे ही वो घोड़ा खाना है बोलता है तो घोड़ा फिर उस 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 दिशा में जाने लगता है।
तो अभी क्या है, वो जब घोड़ा उस दिशा में जाने लग जाएगा तो फिर वो जो मालिक है उसको पूरा शक्ति लगाना पड़ेगा घुड़सवार को, मत जाओ। और अगर उसको घोड़े को थोड़ा जाने दे दिया जा, जाने दिया तो क्या होगा, उसकी शक्ति और बढ़ जाएगी, उसका मोमेंटम बढ़ जाएगा, प्रवाह बढ़ जाएगा, और फिर उसको रोकना और मुश्किल हो जाएगा, और मुश्किल हो जाएगा। पर संभव है वो खड्डे में गिर जाएगा और फिर वो खा लेगा, फिर उसको भी फिर खड्डे से बाहर निकाल के रास्ते पे ला सकते हैं, संभव है, पर बहुत परेशानी है उसमें। उसके अलावा उसके जगह पे अगर वो घोड़े का उसका सिर पे ही बंद करके रख दिया तो वो घोड़े को वो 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 सब्जी या फल दिखेगा ही नहीं। तो अगर उस घोड़े को वो न देखना देना काफी आसान है। वो घोड़े को अगर वो देखने के बाद नियंत्रण कराना बड़ा मुश्किल है। What comes out of the mind is far more difficult to control. मन से जो बाहर आ रहा है वो नियंत्रण करना बड़ा मुश्किल, काफी मुश्किल है। मन के अंदर क्या जा रहा है वो नियंत्रण करना आसान है। तो इसीलिए हमें क्या करना है, मन को ये फेंसिंग, वैराग्य रखना है। हम सबको पता है हमारे मन को क्या चीजें उत्तेजित करती है, तो अभी सब चीजों से तो हम दूर नहीं रख सकते। कभी कभी हमें जिम्मेदारियां होती है तो कुछ उत्तेजित चीजें हमको सुनने पर उत्तेजित करने वाली चीजें सुननी पड़ती है, देखनी पड़ती है, उनके उनसे ऐसा डील करना पड़ता है। पर जहां पे भी हम टाल सकते हैं तो उसको हम टाल सकते हैं। तो इस तरह से अगर हम वैराग्य और हम अभ्यास करेंगे तो उससे क्या हो जाएगा, धीरे धीरे हम सब हम सब क्या हो गए, आगे बढ़ पाएंगे। और इससे क्या कर सकते हैं, जो छोटा बच्चा है वो चलने का प्रयास कर रहा है, तो हमें हमारे मन को एकाग्र कराना है। और कभी कभी मन एकाग्र नहीं होता है, इधर भाग जाता है, उधर भाग जाता है। तो फिर क्या होता है, हम बोलते हैं अरे मैं इतना प्रयास कर रहा हूँ, मन भाग रहा है। कोई बात नहीं है, छोटा बच्चा है, वो चलने का प्रयास कर रहा है, गिर जाता है। तो जब गिर जाते हैं तो हम उसको डांटते नहीं है, हम क्या करते हैं, जितना चल पाता है उसको उसको सराह उसकी सराहना करते हैं, और गिर जाता है तो उसको मदद करते हैं वापस चलने के लिए। उसी तरह से अगर मन भटक जाता है तो मन को कोसने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो भटकना मन का स्वभाव ही है। तो जिस जितने समय तक मन एकाग्र रहता है उसकी उसकी उतनी सराहना कीजिए और उससे अपना आत्मविश्वास बढ़ाए। और उससे आत्मविश्वास बढ़ाएंगे तो क्या होगा, हम सब आगे बढ़ सकते हैं। हम सब हमारे जीवन में जो है मन का जो फोकस करना, एकाग्र करना, उसकी क्षमता और बढ़ा सकते हैं। ऐसे बच्चे को प्रोत्साहन देंगे वो चलने के लिए तो धीरे धीरे वो और चल पाएगा और चल पाएगा, फिर दौड़ पाएगा। उसी तरह से जब मन सही कार्य करता है तो, और भले ही पांच मिनट के लिए मान हम सही कार्य कर पाए एकाग्र होकर, तो मन की सराहना किया, गुड जॉब, अच्छा किया आपने।
ऐसे अहंकार करने की जरूरत नहीं है, पर अच्छा किया। तो कभी क्या होता है, हम कुछ पढ़ने को बैठ जाते हैं और पंद्रह मिनट तक पढ़ पाते हैं और फिर बाद में हमारा मन घूमने लगता है, ये जाता है, फिर हम कुछ और ये देखते हैं वो देखते हैं और फिर हम खोजने लगते हैं क्या है, मुझ में कुछ क्षमता है ही नहीं, मुझ में कुछ कॉन्सेंट्रेशन है ही नहीं, मैं मेरा मन बहुत भटकता है। वो कितना भटका मत देखो, कितने समय तक रहा एक जगह पे वो देखो और उसकी सराहना करो, और उसी तरह से उसको धीरे धीरे हम सही मार्ग में ला सकते हैं और धीरे धीरे इस तरह से हमारे मन को हमारा मित्र बना सकते हैं। तो सारांश में आज मैंने चर्चा की चार चीज़ों की कि किस तरह से हम हमारे मन को हमारे मन को मैनेज कैसे कर सकते हैं। उसके लिए हमने देखा कि किस तरह से दो चीज़ें हैं, फीडिंग और फेंसिंग, कि उसका हमें जैसे छोटा बच्चा है उसका पोषण करना है और उसका संरक्षण करना है। तो फीडिंग मतलब क्या कि जैसे हम बच्चे को अन्न देते हैं तो शक्तिशाली हो जाता है, पर मन कैसे है, मन तो हमेशा सभी इंद्रियों से अन्न ले ही रहा है और कभी कभी वो नकारात्मक अन्न ले जाता है। अच्छा, खराब अन्न लेता है तो वह अशक्तिशाली नहीं बन जाता है, बोलते तो उल्टा नकारात्मक विध्वंसक रूप से शक्तिशाली बन जाता है। तो इसीलिए हमें चौकन्ना रहना है कि क्या हमारा मन ले रहा है, वो अभ्यास है। और उसके लिए दूसरा पॉइंट था कि सुपर फूड जो है हमारे लिए वह है Krishna का स्मरण है। Krishna का स्मरण करेंगे तो उससे क्या होगा, स्पष्टता आएगी, शुद्धता आएगी और शक्ति आएगी। ऐसी शक्ति आएगी कि बड़ी बड़ी समस्याओं के हम सामना कर सकते हैं। स्पष्टता आएगी जिससे हम समझेंगे क्या करना है क्या नहीं करना है। और शुद्धता आएगी मतलब जो अच्छा करना है उसके लिए हमें उसके दृढ़ संकल्प आ जाएगा हमारे में। और फिर तीसरा पॉइंट ये था कि कि फेंसिंग, कि जैसे हम हमारे बच्चों को संरक्षण देते हैं कि न केवल कोई उसका अपहरण कर ले पर कोई बुरा संग बुरे संग से उसको प्रभावित ना हो जाए वो। तो उसी तरह से जो चीज़ें हमारे मन को उत्तेजित करते हैं उनसे दूर रखो उनको। तो अगर मन के अंदर खुद चले जाता है फिर वो जब बाहर आता है तो उसको रोकना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। तो इसीलिए जैसे घोड़ा कुछ देख लेता है तो उसकी ओर दौड़ने लगता है तो उसको नियंत्रण करना मुश्किल होता है। तो इसीलिए फेंसिंग कर लेते हैं। तो जो हमें विचलित करता है ऐसी चीज़ों को मन के अंदर जाने ही ना दो। जो लोग हमेशा नकारात्मक बोलते रहते हैं उनसे दूर रहो। जो लोग सेल्फ पिटी करते रहते हैं ऐसे लोग क्या होता है, वो पिटी पार्टी करते हैं, खुद के बारे में बुरा बोलते हैं दूसरों को, मेरा जीवन इतना खराब है, तुम्हारा जीवन इतना खराब है, हम सबका जीवन इतना खराब है। ऐसे पिटी पार्टी में जाने की जरूरत नहीं है, दूर रहो उससे। और आखिरी है कि जब मन एकाग्र कर पाते हैं तो उसकी सराहना करो, न कि जब हमारा मन भटकता है उसका खंडन करो। क्योंकि हमें हमारा मन एक बच्चा है, तो बच्चे को अगर चलना है सीखना है तो उसको क्या है, प्रोत्साहन चाहिए। तो मन को प्रोत्साहन दो और इसके द्वारा मन जरूर हमारा मित्र बन सकता है और हमारे जीवन में आगे बढ़ने में हमें सहयोग कर सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद। हरे Krishna. किसी का कोई सवाल है?
हरे Krishna प्रभु जी,
हरे Krishna,
दंडवत दंडवत प्रणाम प्रभु जी।
कैसे हो आप?
Fantastic, thank you very much Prabhu ji. First of all really very very beautiful class. और आपने हमें uh, uh, जैसा आपका टॉपिक था माइंड uh, को चाइल्ड मतलब बच्चा समझ के, मतलब उनको, और आपने हमें बच्चा समझा और हमें बच्चों जैसा आपने समझाया, एंड we ये इतना क्लियरली समझ गया। स्टिल वन क्वेश्चन था प्रभु,
बोलिए प्लीज।
हाउ हाँ how we define what is wrong feeding and right feeding. मतलब इसके अंदर क्या होता है, because in today's world like it's very natural to see bad things, very मतलब इजी है, मतलब आजकल बहुत नॉर्मल हो गया है। मतलब in nineteen eighties movie you know drinking was smoking and drinking इतना इजीली शो करते थे, but in today's contents many activities are shown so uh, easily.
Correct correct,
So how do we define that what is wrong feeding and right feeding? Thank you.
okay, बहुत अच्छा सवाल है ये कि आजकल के समाज में इतनी सारी चीज़ें हैं जो पहले तो समाज में प्रचलित नहीं थी, पर अभी बहुत साधारण हो गई है। तो जो चीज़ें अश्लील कहलाई जाती थी दो बीस तीस साल पहले, वो अभी एक तरह से साधारण हो गई है। तो फिर बुरा और अच्छा कैसे है और क्या कैसे हम उसको नियंत्रित भी कर सकते हैं। देखिए कैसे है कि इसमें दो चीज़ें हैं कि हमारा मन जो भी है, मन भी है, it normalizes whatever is it is exposed to regularly. मतलब क्या है कि अगर कोई चीज किसी को किसी को हम बार बार देखते हैं तो फिर वो एक तरह से नॉर्मल हो जाती है। कि मन कैसे है, बच्चे का ही उदाहरण लेते हैं हम, बच्चे को एक नया खिलौना मिल जाता है तो फिर नया खिलौना, ओ मुझे नया खिलौना अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, अच्छा लगता है, खेलता है उससे। पर कुछ समय के बाद वो नया खिलौना जो होता है पुराना हो जाता है, उसको नया खिलौना चाहिए। तो उसी तरह से कि एवरी सोसाइटी, हर समाज में उसकी संस्कृति के अनुसार कुछ चीज़ें जो होती है उसको नॉर्मल मान लेते हैं। तो लोग किस प्रकार के वस्त्र पहनते हैं, किस प्रकार के चीज़ें मूवीज में दिखाई जाती है। तो क्या होता है, हम सबका जो टॉलरेंस थ्रेशोल्ड है वो भी बदलता है, वो भी बदलता है। मतलब क्या है कि जो चीज़ें, मतलब जो लोग हाँ, अस, उन अस्सी नब्बे दो दो हज़ार साल में जो लोग उसको देखेगा ये तो बहुत अश, अश, ये तो बहुत बुरा है, ये तो ये तो उत्तेजित कर रहा है। पर जो लोग दो सौ दस, दो हज़ार दस, दो हज़ार बीस में रह रहे, वह चीज़ें देखिए उसको वो उतने विचलित नहीं हो रहे। इसका मतलब ये नहीं है कि जो ट्वेंटी ट्वेंटी में जो है they are more, लो लोग ज़्यादा सेंस कंट्रोल्ड है या वो उनका इनका अच्छा इंद्रिय का नियंत्रण है, ऐसे नहीं है। क्या है कि हमारी संस्कृति के अनुसार हमारा जो जो इसको टॉलरेंस लेवल भी नहीं कह सकते एक तरह से, उसको हम उससे डिसेंसिटाइज हो जाते हैं। तो डिसेंसिटाइज मतलब अच्छा वही चीज बार बार देख रहे हैं तो उसे उतना उत्तेजित नहीं होता है वो। तो इसीलिए हमें देखना है कि सही और बुरा, it's very difficult in today's world to impose standards of right and wrong on the world और ऑन the culture. कि संस्कृति में या संस्कृति पर या आजकल की संस्कृति पर या दुनिया पर ये ये दुनिया में ऐसा होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, वह करना लगभग नामुमकिन है आज की दुनिया में। पर हमें हमारी दृष्टि से देखना है कि क्या चीजें मुझे उत्तेजित करती है और उससे मैं कैसे दूर रह सकता हूँ। तो अभी कुछ चीजों से दूर नहीं रह सकते हम, तो फिर उससे धीरे धीरे क्या होता है, अगर किसी चीज को हमें we are expose to that, उससे हमें संपर्क आता है, धीरे धीरे उसके उससे हमारा जो सेंसिटाइजेशन है उतना उससे कम हो जाएगा। तो don't don't be too judgmental about all that is wrong in society, कि ऐसे समाज में इतना बुरा है, इतना बुरा है, इतना बुरा है, नहीं। उससे जजमेंटल हो जाएगा तो क्या होगा, उससे हम हमारे मन में बहुत नकारात्मक आ जाएगा कि ये व्यक्ति ऐसा है, ये व्यक्ति ऐसा है, ये संस्कृति ऐसी है, संस्कृति ऐसी नहीं। उससे बेहतर है कि ठीक है खुद का जजमेंट करो हमारे लिए, ठीक है ये मेरे लिए अनुकूल नहीं है, तो ऐसी परिस्थिति में अगर जाना पड़ेगा मुझे तो मैं बड़े चौकन्ना होकर जाऊंगा जाऊंगा और तुरंत आ जाऊंगा वहां से बाहर, ज़्यादा समय यहाँ पर डालने की जरूरत नहीं है। सो फोकस ऑन, तो अच्छा बुरा हमें एक समाज संस्कृति के स्तर पर नापना बड़ा मुश्किल है, और नापे भी ना, नापेंगे भी तो भी उसका काम कर क्या सकते हैं, समाज संस्कृति तो बदल नहीं सकते आज के, वो एक दिशा में जा रहा है। तो इसलिए क्या करें हम, हमारे लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है वो देख सकते हैं, और उसके अनुसार हम हम किस चीज़ों को खुद को आ, खुद को एक्सपोज कर रहे हैं, खुद को अनुभव कर रहे हैं, वो वह हम नियंत्रण कर सकते हैं। That's why there may be a materialistic culture outside, but devotees create a spiritual subculture within the materialistic culture. जो भौतिक बहुत समाज की संस्कृति भौतिकवादी हो जाएगी, पर जो भक्त होते हैं अपने घर में, अपने वातावरण में, अपने मंदिर में, अपने सत्संग में एक आध्यात्मिक संस्कृति का, उपसंस्कृति का नियंत्रण कर, का निर्माण करते हैं और उससे हमारा पोषण करते हैं। Does that answer the question?
Yes Prabhu ji, thank you very much.
Thank you.
Thank you.
कोई और सवाल है किसी का? Okay, yes. सवा हाथ। I saw two hands raised, but I don't see any hands here. Okay, yes.
Hare Krishna Prabhu ji.
क्या? हाँ, प्रफुल्ल प्रभु,
Hare Krishna Prabhu ji.
हाँ बोलिए।
अ, प्रभु जी मतलब भगवान भगवान Krishna ने गीता में एक, ये खुद ही उन्होंने बोला हुआ है कि मन को साधना इतना आसान नहीं है। उन्होंने खुद ऐसा बोला हुआ है कि इतना आसान नहीं है, पर मतलब इसको इसको सतत अभ्यास से हम लोग इसको एक लेवल पे लाके हम मन को कंट्रोल कर सकते हैं।
करेक्ट।
तो वो वो सतत मतलब हमको कब ऐसा सेल्फ रियलाइजेशन हुआ कि नहीं अभी इस कंडीशन में हमारा जो मन है वो मतलब सही सही दिशा में, जैसे हम भक्ति के द्वारा मन को कंट्रोल कर सकते हैं, पर हम कम, कंप्लीट कंट्रोल तो नहीं किया जा सकता है ना प्रभु जी।
नहीं, कंप्लीट कंट्रोल करना जो है, ऐसे मान लीजिए, क्या आप चाहते हो कि आपका बच्चा जो है पूरी तरह से आपके कंट्रोल में हो जाए? वो बच्चे का भी एक व्यक्तित्व है। मा, मान लीजिए अगर को, कोई कोई माता पिता है, बोलते कि मेरा बच्चा इतना मेरी बात मानता नहीं है, नहीं करता है, वो नहीं करता है। कोई माता पिता चाहेंगे कि मेरे बच्चे को मैं छोड़ देता हूँ, उसकी जगह मुझे एक रोबोट दे दो, और वो रोबोट जो भी मैं बोलेगा उसका पालन करेगा? कोई नहीं चाहेगा वो। तो जो पेरेंटिंग जो है, जब माता पिता बच्चे को बच्चे का पोषण कर रहे हैं, तो उसका मतलब क्या है कि बच्चे का ऐसे पूरा नियंत्रण करके उसका दमन नहीं करना है हमको। जो जो बच्चा भी एक व्यक्ति है और उसका व्यक्तित्व सकारात्मक रूप से बाहर लाना है, उसको प्रकट कराना है। तो वैसे भी क्या है कि मन का पूरा दमन नहीं कर सकते हम। जो मन का एक स्वाभाविक प्रवृत्ति है, भगवान कहते हैं निग्रह किम करिष्यसि, अगर पूरी तरह से दमन करेंगे तो नहीं कर पाएंगे वो। भगवान अर्जुन से कहते हैं कि आपका क्षत्रिय की प्रवृत्ति है, आप क्षत्रिय की प्रवृत्ति है उसका आप दमन नहीं कर पाओगे। तो जब हम नियंत्रण करना है, मतलब क्या है कि मन के जो नकारात्मक है, नकारात्मक विचारधारा है, उसको नियंत्रण करना है।
पर हर तरह से मन का दमन नहीं करना है। हमें जो मन है उसके साथ काम करना है। We want our mind to be our friend, not our slave. ये सब हमारा मन जो है हमारा मित्र बनाना है, मन को हमारा गुलाम नहीं बनाना है। ऑफ कोर्स हमारी ऐसी परिस्थिति कई बार हम हमारे मन का गुलाम बन जाते हैं, पर हमारे मन को हमारा मित्र बनाना है। मतलब मतलब क्या है कि एक तरह से एक डायलॉग होता है, बातचीत होती है कि ठीक है ये चाहते हो पर कि तुम समझो ये चीज सही अच्छा नहीं है, इससे ये परिणाम हो सकता है, पर मुझे ये करना है, मुझे अच्छा लगता है, ठीक है ये कर सकते हो पर ये मत करना, आप इस हद तक जा सकते हो। तो एक तरह से एक डिस्कशन, नेगोशिएशन होता है। तो that's why इसका it's it's not just about controlling the mind, it's about channeling the mind. जैसे पानी का प्रवाह है, पानी का प्रवाह को हमें बंद करके हमेशा नहीं रखना है। हमें जैसे डैम बनाते हैं तो पानी को बंद करके रख देते, पर डैम का डैम का उद्देश्य क्या है? पानी को हमेशा बंद करके रखना नहीं है। डैम का उद्देश्य क्या है? ठीक है पानी इधर ना जाए उधर जाए, ताकि वहां पे जो लोग हैं उनको पानी मिल सके। तो उसी तरह से हमारा उद्देश्य क्या है? It's not just to control the mind, it is to channel the mind. तो क्या is it clear? कोई और सवाल है?
जी प्रभु जी Prabhu ji, thank you.
Thank you. Yes Prabhu, yes Panchman Prabhu,
Krishna Prabhu ji. Prabhu ji
Hare Krishna.
Prabhu ji एक क्वेश्चन ये था कि समटाइम्स हमको मतलब पता होता है कि लाइफ में हम कोई चीज कर रहे हैं जो रॉन्ग है, गलत है, पर फिर भी मतलब एक्सेप्ट नहीं कर पाता है कि नहीं ये रॉन्ग है, ये नहीं करना चाहिए। तो उस वक्त माइंड को कैसे कन्विंस या कंट्रोल किया जाए? या कभी कभी कोई चीज जरूरी हो जाती है करना, जैसे छोटी सी बात है कि आ, कभी झूठ बोलना जरूरी हो जाता है, तो उस वक्त पे मतलब माइंड को कैसे हमने कंट्रोल करना चाहिए या कन्विंस करना चाहिए कि नहीं ये गलत है, नहीं करना है।
ओके, तो क्या है कि समटाइम्स इंग्लिश में कहते हैं we to choose our battles. हर चीज को हम नियंत्रण नहीं कर सकते कभी कभी, तो जो चीज़ों को नियंत्रण कर सकते हैं उसको नियंत्रण करने पर जोर देना है। और कभी कभी ऐसी चीज़ें होती है कि जैसे छोटा बच्चा होता है, जैसे मैं बच्चे का उदाहरण है कि हर तरह से उसको नियंत्रण नहीं करना है। सो, कभी कभी कुछ मन की जो वेग होता है वो इतना शक्तिशाली होता है कि उसको नियंत्रण करना मुश्किल हो जाएगा, तो फिर उसको एक मर्यादित रूप में उसको कुछ मार्ग दे सकते हैं, ठीक है आप कर सकते हो पर इतना करो आप। और फिर बाद में हम थोड़ा उसके बाद में थोड़ा अन्वेषण कर सकते हैं, आत्मान्वेषण, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन की, ठीक है इस मन को इस प्रकार का विचार क्यों आता है, और फिर ठीक है जब वो प्रवृत्ति आती है तो मैं क्या कर सकता हूँ उसके बारे में, उस समय उस समय उसको नियंत्रण करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो we have to choose our battles. कैसे है कि चूज our battles मतलब ठीक है अभी हम हम सबका अगर हम आ, हम खुद का आत्मनिरीक्षण करेंगे तो हम देखेंगे कि कितनी सारी चीज़ें मुझ में गलत है जो अच्छी करनी है। तो अभी सब चीज़ें जो जो अच्छी कर सकता हूँ मैं तुरंत नहीं कर सकता। मैं अगर सबके बारे में विचार करने लगा तो मैं पूरा हताश हो जाऊंगा, मेरे में इतनी सारी कमियां हैं, क्या फायदा है मेरे जीवन का। नहीं, ठीक है, हम फैसला करेंगे ठीक है मुझ में ये पांच चीज़ें हैं जो मुझे इंप्रूव करनी है, तो अभी अगले एक महीने के लिए या अगले एक हफ्ते के लिए, अगले दस दिन के लिए मैं इस एक चीज़ पर जोर दूंगा और इस एक चीज़ पे जोर दूंगा, इस पर ध्यान पूर्वक करूंगा, फिर उसके बाद में दूसरी चीज़ करूंगा। तो अगर मुझे टाइम पे उठना है, टाइम पे सोना है, और ये एक चीज़ मैं इम्प्रूव करना चाहता हूँ खुद के जीवन में, या मेरा जो खाना है मैं रेगुलेट करना चाहता हूँ, तो ऐसे सोचना कि ज़िंदगी भर मुझे रेगुलेट करना है, ज़िंदगी मुझे एक ही समय में मैं मेरा मेरा रहने मेरा सोने का उठने का टाइम रेगुलेट करूंगा, खाना रेगुलेट करूंगा, किस तरह से दूसरे से बोल रहा हूँ, किसी को किसी को जोर से चिल्लाऊंगा नहीं किसी पे, मैं ये नहीं करूंगा वो नहीं करूंगा। अगर दस चीज़ें हम खुद को ज़्यादा डिसिप्लिन करना, हमको खुद को डिसिप्लिन करना अच्छा है, पर बहुत सारा खुद पे जोर दे देंगे तो मुश्किल हो जाता है। तो कभी कभी हम देखें कि ठीक है कि भी मेरा जीवन ऐसे है कि मैं सुबह जल्दी उठना मुश्किल है मेरे लिए, तो उसको भी समय लगेगा, ये ये एडजस्ट करना पड़ेगा, वो एडजस्ट करने का, ये सब करना पड़ेगा, उसके लिए समय लगेगा, ठीक है। पर अभी मैं क्या कर सकता हूँ, जैसे भी मैं उठता हूँ इस शेड्यूल में मेरा, इस मेरे शरीर को ये आदत हो गई है, मेरा जिम्मेदारियाँ है ऐसे, मेरा जीवन ऐसे, शैली ऐसे हो गया है, तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ। तो स्टार्ट विथ विनेबल बैटल्स, कि ऐसी चीज़ों में शुरुआत करो जो हम कर सकते हैं, और वो जब हम कर पाएंगे तो उससे आत्मविश्वास बढ़ेगा। हम देखेगा कि अच्छा ये इसमें मैं कार्य कर सकता हूँ, और फिर धीरे धीरे फिर जो चीज़ें हैं जिसमें हम कर नहीं पा रहे नियंत्रण, उसमें हम जा सकते हैं। Okay,
Prabhu ji, thank you very much.
thank you, Hare Krishna. इस पंचपांडव प्रभु आप कुछ कह रहे थे?
हरे Krishna प्रभु।
हरे Krishna, बोलिए।
प्रभु जी एक मेरा क्वेश्चन है। <clears throat> जैसे आपने बताया कि माइंड का एक इशू है सेल्फ पिटी, वो अपने आप को कोसता रहता है और अपने आप को नेगेटिव बनाता रहता है। प्रभु जी एक और माइंड का इशू है जैसे गिल्ट। जैसे लोग है ना कुछ मिस्टेक कर देते हैं तो वो फिर वो बहुत गिल्ट में, बहुत डिप्रेशन में चले जाते हैं। तो प्रभु जी ये गिल्ट कैसे हमें देखना चाहिए, लाइक माइंड को लेकर, how do you deal with the guilt?
Okay, तो अगर अगर हमारे जीवन में हम देखते हैं कि मन, हम कुछ गलत गलती कर देते हैं और उसके बाद में <coughs> हम उसके कारण उसको खुद खुद हम खुद को कोसने लगते हैं, उसमें हमें गिल्ट हो जाता है, ग्लानि आत्मग्लानि हो जाती है हमें, तो तभी क्या करेंगे हम? तो इसमें क्या देखिए क्या है, दो चीजें हैं। एक तरह से a feeling of guilt is good, जो हमें ग्लानि हो, ग्लानि लगना, बुरा लगना बुरे कार्य करने के बाद, वो बहुत जरूरी है एक तरह से। उससे क्या होता है, उससे हम बुरा कार्य करने से रुकते हैं। तो जो साइकोपैथ होते हैं, जो लोग सोशियोपैथ साइकोपैथ होते हैं, वो लोगों में एक कॉमन कैरेक्टर होता है कि वो उनमें गिल्ट होता ही नहीं है। वो किसी को बड़ा पीटेंगे, किसी का खून भी कर देंगे और वो कुछ भी लगेगा नहीं। So absence of guilt is very dangerous. कि बुरा कार्य करने के बाद कुछ बुरा लगेगा, लगना लगना यह खतरनाक है। पर यह एक हो गया। पर दूसरा क्या है कि ठीक है, this is suppose to be like a compass, कि ठीक है ये मैं कर, कंपास कैसे होता है, कंपास दिखाता है कि ये इस दिशा में जाओ, इस दिशा में मत जाओ। पर अगर वही कंपास जो है वह कंपास के जगह पे वो हमारे सिर पे एक बोझा बन जाता है। If the compass becomes like a crushing cross on our head, वो इतना बड़ा बोझा बन जाता है कि हम कुछ कर ही नहीं पाते, तो फिर उसका फायदा नहीं है। तो ठीक है, मान मुझसे कुछ गलत हो गया है, ठीक है गलत हो गया है, और अभी मैं उसको फिक्स करने का प्रयास कर सकता हूँ। अभी मैं ये न करूँ, उसका मैं ये उसको पुनः न दोहराऊं, ऐसे मैं प्रयास कर सकता हूँ। पर अभी वो हो गया है, उसके बारे में पुनः मैं विचार करते रहूंगा तो भविष्य में जो कार्य है मैं नहीं कर पाऊंगा सकारात्मक रूप से। तो इसीलिए आ, दो चीजें हैं कि we have to accept our mistakes and we have to accept ourselves with our mistakes. कि हमें हाँ मैंने मुझसे गलती हो गई है, ये मैं स्वीकार करता हूँ, पर उसके साथ साथ I have to accept myself with my mistakes, कि ठीक है मैंने गलती की है, पर उसके उसके बावजूद भी मैं I am my only resource. कि अगर मैं खुद को ही पीटूंगा तो मैं कौन मुझे सुधारने वाला है, मुझे ही खुद को सुधारना है, मुझे ही प्रयास करना है। और मैं भगवान का अंश हूँ। Bhagavad-Gītā बताती है कि भगवान हम सबके हृदय में है। हमने कितनी भी बड़ी गलतियां क्यों ना हो, भगवान हमें छोड़ नहीं देते, भगवान हमारे हृदय को त्याग के नहीं जाते हैं। भगवान हमसे तंग आके हमको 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 त्याग नहीं देते हैं। तो if Krishna is not giving up on us, why should we give up on ourselves?
अगर Krishna हमें नहीं त्याग रहे तो हम खुद को क्यों त्यागें, हम खुद को क्यों कोसे। तो हमें देखना है कि is the guilt, जो हमारा जो बुरा कार्य करने के बाद जो बुरा भावना आती है, क्या वो एक कंपस के रूप में कार्य कर रहा है जो मुझे बाद भविष्य में सही मार्ग पे चलने को मदद कर रहा है? क्या वो एक ऐसे क्रॉस, एक बड़ा बर्डन बन रहा है, मेरे बड़ा बोझा बन रहा है जो मुझे पूरा दबोच दे रहा है? अगर दूसरा हो रहा है तो फिर उसे दूर रखना चाहिए कि नहीं, इतना बुरा मुझे लगने की जरूरत नहीं है। और फिर ऐसे अगर लग रहा है तो फिर हमें देखना चाहिए खुद के जीवन में, ठीक है मैंने क्या क्या अच्छा किया है, मेरे मेरे, मेरे जीवन में क्या, मेरे बारे में क्या क्या अच्छे सद्गुण है मुझ में, कुछ कुछ क्या क्या अच्छे कार्य किए, या अहंकार के भाव में नहीं, पर वो जो नकारात्मक चित्र जो हमारा हमारे बारे में आ गया है हमारे मन में, उसका प्रतिकार करने के लिए। और इसमें इसके लिए आध्यात्मिक ज्ञान बहुत महत्वपूर्ण है। अगर हम समझेंगे कि कितना भी व्यक्ति बुरा हो, भग no wrong doing makes us unworthy of God's love, of Krishna's love. कितने भी बुरा कार्य करे, भगवान हमसे हमेशा प्रेम करते ही है। तो इसलिए अगर वो हम समझेंगे तो फिर सकारात्मक भाव रखना आ, आसान होता है। Okay,
Yeah Prabhu ji, thank you very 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 nicely Prabhu explain, very nicely. Prabhu ji, कहना है एक बार पूछ, किसी का और कोई क्वेश्चन है क्या?
happy to.
कोई पूछना चाहेंगे प्रभु जी कुछ क्वेश्चन?
तो प्रभु आ, जो आज का जो लेक्चर था, मैं गीता के गीता पे रोज एक लेख लिखता हूँ, तो उसके एक गीता का आर्टिकल था वो how to focus the mind, उसके आधार पर आज का क्लास था, तो वो उसका लिंक मैं भेज रहा हूँ यहाँ पे।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर ऑफकोर्स ये आर्टिकल इंग्लिश में है, पर आपको अगर चाहिए तो आप Gita Daily को सब्सक्राइब कर सकते हैं, रोज गीता पे एक लेख आएगा और आपको उसको मिल सकता है, आपको पढ़ सकते हैं।
यस प्रभु। हाँ मैं पता, प्रभु जी ने
और we also have कुछ भक्त है वो Gita Daily को हिंदी में भी ट्रांसलेट कर रहे हैं, उस सब articles नहीं ट्रांसलेट पर कुछ कुछ ट्रांसलेट किए जा रहे हैं।
okay
तो उसका भी एक व्हाट्सएप ग्रुप है, अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको बता सकता हूँ, आप उसमें ज्वाइन कर सकते हैं।
sure Prabhu, sure.
Okay, बहुत
So Prabhu ji, thank you very much for a wonderful and powerful और बहुत अच्छे से मार्गदर्शन दिया प्रभु जी आपने कि कैसे माइंड को प्रैक्टिकली डील किया जाए। और प्रभु जी हम हमारा ये छोटा सा फैमिली ग्रुप है, कहीं इंदौर से है, कोई बॉम्बे से है, कोई दिल्ली से है, तो ये हमने डेढ़ साल से कंटिन्यू रख रहे हैं प्रभु। और मैंने आपके ही पूरे भक्ति शास्त्री के कोर्सेस इनको लिए हैं प्रभु, भगवत गीता के, ईशोपनिषद के। एंड uh, आपको एक चीज बताना भूल गया कि Chaitanya Charan Prabhu is my शिक्षा गुरु, मैं इनके मार्गदर्शन पे ही चलता हूँ, ये मेरे ही मुझे गाइड करते हैं अच्छे से। तो I am very extremely grateful to Prabhu ji Prabhu ji. So हम Chaitanya Charan प्रभु का आभार प्रकट करेंगे जोर से तीन बार हरि बोल बोलकर। हरि बोल,
हरि
हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल।
हरि हरि। और प्रभु जी ये हमारा रिक्वेस्ट रहेगा कि हम जब भी आपको बुलाएं तो आप आइएगा प्रभु जी। <laughs>
Hare Krishna Prabhu, I am happy to give service. आप सब पंचपांडव प्रभु के संग में रहिए, Bhagavad Gita का ज्ञान लीजिए और अपने जीवन का सर्वांग रूप से प्रगति कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, ये मौका मुझे मिला पंचपांडव प्रभु आपका और आपके भक्त समुदाय का कुछ सेवा करने का।
Yeah, thank you.
श्रीमद् भगवद गीता की जय,
Yeah.
Bye.
तो प्रभुपाद की जय, गौर भक्त वृंद की जय,
जय। जय।
Thank you very much for all of you for being with us.
Nitai Gaur Premanandi.
Hare Krishna.
Hare Krishna.